हेलो फ्रेंड्स मैं के टेलर आपको अपने यूटूब चैनल में स्वागत करती हूँ आज मैं आपको बटरफलाई सलवार की कटिंग करना सिखाऊंगी अगर आप सीखना चाहते हैं तो वीडियो को एंड टक्स जरूर देखना तो चलिए फ्रेंड्स सुरू करते हैं यह हमन प्रेस करेंगे प्रेस कर ली है इसे हम चोडाई में फोल्ड करके इसे भिछा लेंगे अब इसे हम प्रेंगल में फोल्ड करेंगे अच्छी तरह से यह मारा और रेग है तो इसे आराम से सिधा करेंगे यह हमारा अच्छे से सैट हो चुक्या है अब हम अपनी सलवार की लंबाई लेंगे हमारी सलवार की लंबाई है उन्ताड़े से इंचे इससे पहले हम उपर एक इंच बेल्ट का निकालेंगे और नीचे 29 इंच पर निशान लगाएंगे और आदाइंच फोल्ड करने के लिए लगाएंगे अब हम आशन का निशान लगाएंगे एक इंच उपर छोड़ेंगे और यह हमारा हीप का चोथा हिस्सा होगा इप हमारी 38 इंच की है तो इसका चोथा हिस्सा हमारा से डेनो इंच होगा और दो इंच इसमें पलस करेंगे यहां पर हम दो इंच का निशान लगाएंगे और इसे मिला लेंगे ऊपर भी दो इंच का निशान लगाएंगे और इने मिला लेंगे और यहां पर इसे गोलाई देंगे यह मार्किंग तो हमारी पूरी हो चुकी है इसके बाद हम इसकी कटिंग करेंगे इसे सिधा कट कर लेंगे इस एक्स्ट्रा कपड़े को अटालेंगे यहां से कट करके इस कपड़े को हम बेल्ट में यूज़ कर लेंगे इस दिखाई नहीं दे रहा था इसलिए हम इसे थोड़ा सा फोल्ड करके यहां से कट करेंगे अब यहां कोने पर हम डेड इंज का निसान लगाकर यहां पर इसे इस तरह से कट करेंगे यह हमारा सेंटर पॉइंट है अब यहां से भी कट करेंगे और इसे हम आधायन से फोल्ड कर लेंगे और इस एक्स्ट्रा कपड को काट देंगे यह मारे सलवार की कटिंग पूरी हो चुकी है इसके बाद हम बैल्ट की कटिंग करेंगे यह मारा बच्चावा कपड़ा है इससे बैल्ट निकालेंगे पहले हम कपड़े को सीधाकट करेंगे और कपड़े को डबल फोल्ड कर लेंगे और हमारी बैल्ट है सेट-चारिंज की निकलेगी क्योंकि बैल्ट हमें डवल फोल्ड करनी है प्लास्टिक डालने के लिए यह सेट-चारिंज का निचान होगा और यहां भी सेट-चारिंज का निचान होगा और इसे हम स्केल की मदद से मिला लेंगे उपर भी और इन्हें काट लेंगे इधर से भी को घुटा देंगे यह मारी 21 इंची है तो इसमें थोड़ी सी आगे ज्वैंड कर लेंगे कपडे को यह मारी बेल्ट है यह मारी बटरफपलाई सलवार की tatक Columbi कंप्लीट हो चुकी है अगर आप इसकी स्टीचिंग देखना चाहते हैं तो अगली वीडियो का इंतिजार करना और वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना और ज्यादा से ज्यादा सेर करना और कमेंट में बताना कि हमारी वीडियो कैसे लगी थेंक्यू